Hello friends, welcome back to my channel. आज की इस वीडियो में मैं आपको सात से आठ नंबर के लिए gents socks बुनना बता रही हूँ और इसके लिए मैंने यहाँ पर पंजाब वुल socks का यूज़ किया है। हंड्रेड ग्राम्स का ये गोला है और मैंने यहाँ पर अपने फिफ्टी एट फंदे लगा दिए हैं और यहाँ पर दस नंबर की सिलाइयों का मैं यूज़ कर रही हूँ। पहले उल्टा सीधा उल्टा सीधा बॉर्डर बुनते हुए मैंने लगभग यहाँ पर साढ़े तीन इंच तक इसकी बुनाई कर दी है। आप चाहे तो इसको ग्यारह नंबर में भी बुन सकते हैं और टू इन वन करके भी आप बॉर्डर बुन सकते हो, पर मैंने यहाँ पर एक सीधा एक उल्टा करके इसका बॉर्डर कंप्लीट कर दिया है। आप चाहे तो इसका लॉन्ग बॉर्डर भी रख सकते हैं, आप चाहे तो इससे कम भी रख सकते हैं, ये टोटली आपके ऊपर डिपेंड है। जितनी लॉन्ग आप socks चाहते हैं उसी तरीके से आप इसकी लेंथ रख सकते हो। तो मेरा बॉर्डर यहाँ पर कंप्लीट हो गया है और अब मैं सिंपल सीधा उल्टा सीधा उल्टा सिलाई बुनते हुए इसकी एड़ी तक बुनाई करूँगी। सीधी तरफ से सीधा सीधा बुनेंगे और उल्टी तरफ से उल्टा उल्टा बुनते जाएंगे। तो मैं आपको इसको कंप्लीट करके दिखाती हूँ। आप देख सकते हैं बॉर्डर कितना स्ट्रेचेबल है। तो फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पर अपनी एड़ी तक पूरी बुनाई कर दी है और मैं आपको यहाँ पर इंच टेप से इसका मेज़रमेंट बता रही हूँ। बॉर्डर ख़त्म होने से जहाँ तक मेरी सिलाई है, लगभग मैंने यहाँ पर तीन इंच तक इसकी बुनाई की है। और टोटल अगर मैं आपको बताऊं तो बॉर्डर से लेके यहाँ तक सिक्स इंच है। तो अब हम यहाँ पर अपनी एड़ी बनाना शुरू करते हैं। एड़ी बनाने के लिए सबसे पहले हम अपना हाफ कर लेंगे। जितने भी हमारे फंदे हैं, मेरे पास फिफ्टी एट फंदे हैं तो फिफ्टी एट का मैं हाफ कर रही हूँ ट्वेंटी नाइन। ये हमारा हाफ हो गया है और यहाँ पर मैं अपना मार्कर लगा रही हूँ। ये एड़ी बन रही है हमारी। और अब इस तरफ एड़ी बनाने के लिए हमें अपने जितने भी ये ट्वेंटी नाइन फंदे हैं इनको तीन भागों में डिवाइड करना है। तो हम क्या करेंगे, दस दस फंदे इस तरफ रखेंगे और नौ फंदे हमारे बीच में रहेंगे। दस इस तरफ से घटेंगे, दस इस तरफ से। तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले दस दस सिलाइयाँ यानी कि हमारी ट्वेंटी सिलाइयाँ मैं यहाँ पर बुन रही हूँ, उल्टी सीधी उल्टी सीधी करके। तो यहीं से वापस मुड़ते हैं।
सीधा ही सीधा उल्टा सीधा उल्टा करके हमें बीस सिलाइयाँ अपनी बुननी है। ये बहुत ही आसान तरीके से मैंने यहाँ पर एड़ी बनाना बताया है। अगर आपको दूसरे गोल तरीके से भी बनानी है तो आप मेरी दूसरी socks की वीडियोस को चेकआउट कर सकते हैं। उस पर मैंने दो तरह से एड़ियाँ कैसे बनती हैं उस उस वाली वीडियो को आप चेक कर सकते हो। अभी हम यहाँ से घटाएंगे नहीं। गोल वाली एड़ी में हम अपनी एड़ी को दोनों तरफ से घटाते हैं और जो ये वाली एड़ी मैं आपको बनाना बता रही हूँ, इसमें जैसे हमारे साइड साइड में दस दस फंदे हैं तो हमें यहाँ पर बीस सिलाइयाँ यानी दस लाइनें बुननी है और बीस सिलाइयाँ हो जाएगी हमारी। उसके बाद ही मैं आपको इसको घटाना बताऊंगी कि ये दोनों तरफ से कैसे घटेंगे। पहले हम अपनी ट्वेंटी सिलाई को मैं आपको ऐसे ही बुनना बता रही हूँ। फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पर अपनी बीस सिलाइयाँ बुनकर कंप्लीट कर दी है। अभी हमने इसको बिल्कुल सीधा सीधा ही बुना है एक पल्ले की तरह, और बीस सिलाइयाँ हमारी इंच टेप के मेज़रमेंट से लगभग पौने तीन पौने तीन इंच तक आती है। तो अब मैं आपको यहाँ से अपना घटाना बता दूँगी कि कैसे मैं यहाँ पर अपनी एड़ी को घटा रही हूँ। इसको घटाने के लिए दोनों तरफ से हमारे दस दस फंदे घटेंगे और बीच में हमारे नौ फंदे रहेंगे। तो पहले हम यहाँ पर अपने दस फंदों को बुन लेते हैं। जो दूसरी तरफ की हमारी सिलाई के ऊपर फंदे चढ़े हुए उसको हम टच नहीं करेंगे। यहाँ पर पहले दस फंदों को बुन लेंगे। एक मैंने पहला सिंपल ही उतार दिया है। दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ और दस। दस फंदे मैंने यहाँ पर ये बुन लिए हैं। इसके बाद फिर से हम आगे नौ फंदों को बुनेंगे जो ये हमारे बीच वाले फंदे हैं। तो यहाँ पर मैं अपना मार्कर सेट कर रही हूँ आपको अच्छे तरीके से दिखाने के लिए। अब नौ फंदे बुनते हैं। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ और नौ। ये नौ फंदे हमने बुन लिए हैं और यहाँ पर फिर से मैं अपना मार्कर सेट कर रही हूँ। तो बीच में हमारे नौ फंदे हैं और दोनों तरफ से दस दस फंदे हैं, जो टोटल हमारा ट्वेंटी नाइन हुआ। यहीं से वापस मुड़ेंगे।
तो पहले मैं आपको यहाँ पे बता रही हूँ कि यहाँ से हम वापस मुड़ेंगे और पहला फंदा ऐसे ही उतार देंगे। दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ और जो ये हमारा नौवां फंदा है और दूसरी तरफ का दसवां फंदा, ये नौवां फंदा है लास्ट का और मार्कर के पीछे जो हमारा दसवां फंदा है, इन दोनों को इकट्ठा बुन लेंगे। दो का एक कर देंगे हम और बीच में हम नौ ही रखेंगे और साइड में हमारे अब बचते हैं नौ फंदे। ये दोनों तरफ से ऐसे ही घटते जाएंगे, यहीं से वापस मुड़ेंगे। जो दो का एक किया है उसको सिंपल ही उतार देंगे। तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ, आठ और ये नौवां फंदा है और फिर से दूसरी तरफ का जो ये हमारा मार्कर के साथ का दसवां फंदा, इन दोनों का एक कर देंगे। बीच में अब हमारे नौ रहेंगे और दूसरी तरफ से भी नौ। अब दोनों, अब तीनों उस पे हमारे नौ फंदे हैं। फिर से यहीं से वापस मुड़ेंगे, पहला फंदा ऐसे ही उतारेंगे। दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ और ये नौवां फंदा और दूसरी तरफ से जो नौवां फंदा, इन दोनों का फिर से एक कर देंगे। दो का एक करेंगे तो बीच में हमारे नौ फंदे रह जाएंगे और हमारे जो दस फंदे थे अब ये आठ रह जाएंगे घटाते हुए। ऐसे ही जब तक हमारी ख़त्म नहीं होता और बीच में हमारे नौ फंदे नहीं रहते, दोनों तरफ से हम ऐसे ही बुनेंगे। तो यहाँ पर अभी हमारे आठ फंदे रह गए हैं। फिर से यहाँ से वापस मुड़ेंगे, पहला फंदा ऐसे ही उतार दिया है। दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ और ये नौवां फंदा और मार्कर के साथ वाला नौवां फंदा, इन दोनों का एक करेंगे। अब हमारे बीच में नौ फंदे हैं और दोनों तरफ से आठ आठ फंदे रह गए हैं। ऐसे ही मैं पूरे घटाते हुए जाऊंगी जब तक हमारे पास बीच में नौ फंदे ना रहे।
फ्रेंड्स, मैंने दोनों तरफ से अपने फंदे घटा के कंप्लीट किए हैं और बीच में हमारे नौ फंदे रह गए हैं। तो ऐसे हमारी एडी बन गई है। अब हमने जो पहले बीस सिलाइयाँ बुनी थी उसके किनारे किनारे से हम दस फंदे उठा देंगे। ये जो आप किनारी देख रहे हैं, दो सिलाइयों की एक किनारी बनती है, तो बीस सिलाइयाँ हमने बुनी थी और दस हम फंदे ऐसे ही इसको बुनते जाएंगे साइड से, ताकि हमारे यहाँ पर फंदे बढ़ सके। इसलिए हमने पहले अपनी बीस सिलाइयाँ बुनी थी सिंपल तरीके से। तो जो भी किनारी के फंदे हमें दिखाई दे रहे हैं वो पहले ही स्पष्ट होता है देख, देखने में, तो आप इनको उठा लीजिए। ये दस किनारियाँ होगी तो हम इनको उठाते जाएंगे। दोनों तरफ से ऐसे ही उठाएंगे और वापस से हम टोटल अपने ट्वेंटी नाइन फंदे कर लेंगे। ऐसे ही इनको उठाते जाएंगे। आप यहाँ पर मार्कर भी सेट कर सकते हैं साइड में पता रखने के लिए कि कहाँ से आपकी सिलाई स्टार्ट हुई है। तो मैंने यहाँ पर अपने जो किनारी के थे दस फंदे मैंने उठा दिए हैं। अब मैं इनको सिंपल तरीके से बुन रही हूँ वापस। फिर हम दूसरी साइड से अपने फंदे उठा देंगे। आप मेरी दूसरी वीडियोस को भी चेक कर सकते हैं, मैंने हर वीडियो में एडी बनाना बताया है। दो तरीके से एडी कैसे बने उसकी भी एक स्पेशल वीडियो मेरे चैनल पर है और दूसरी भी gents socks की वीडियोस है। ये तो मैं यहाँ पर सात से आठ नंबर के लिए बना रही हूँ, पाँच से छः नंबर के लिए भी है। बच्चों के लिए भी socks कैसे बुनी जाती है उसकी वीडियो भी चैनल पर है। तो यहाँ पर सिंपल बुन लिया है और दूसरी तरफ से भी जो हमारी किनारी है उसके फंदे भी उठा देंगे। तो अब हम यहाँ से सीधे तरीके से अपने फंदे उठाएंगे, दूसरी तरफ से हमने उल्टे तरीके से उठाए थे। एक, दो, तीन, बस ऐसे ही मैं पूरे दस फंदे अपने उठा दूंगी और हमारे पास दोबारा से ट्वेंटी नाइन फंदे हो जाएंगे।
तो ऐसे ही धीरे धीरे करके हम उठाते जाएंगे। और ये लास्ट है हमारा दस। अब हम क्या करेंगे कि बीच में हमारा गैप ना रहे, इसके लिए जो बीच का फंदा होता है इसको मैं उठा दूंगी। ये हमारा बीच का फंदा है, ये फंदा नहीं है एक्चुअली, जैसे हम फंदा बढ़ाते हैं उस तरीके से हम इसको बुन लेंगे ताकि हमारा गैप ना पड़े बीच में। और फिर दूसरी सिलाई पे इसको उतार कर दो का एक कर देंगे तो हमारा यहाँ पर फंदा भी नहीं बढ़ेगा और गैप भी नहीं रहेगा। तो आप देख लीजिए, अब पूरी सिलाई को ऐसे ही हम कंप्लीट बुन लेंगे। फ्रेंड्स, मैंने अपनी सिलाई यहाँ पर कंप्लीट कर दी है और हमारी एड़ी भी बनकर तैयार हो गई है। एड़ी से लेके हमें पंजे तक कितनी बुनाई करनी है आप उसका पहले मेज़रमेंट ले लीजिए। अगर मैं अपना बताऊँ तो मुझे यहाँ पर लगभग छः से साढ़े छः इंच तक अपनी सिंपल सीधी तरफ से सीधा उल्टी तरफ से उल्टा बुनते जाना है साढ़े छः इंच तक, यानी कि इतना इतना मुझे इसका बुनते जाना है। आप अपने एड़ी से लेके जहाँ हमारा अंगूठा शुरू होता है वहाँ तक अपना मेज़रमेंट कर लीजिए। जितना भी आपका आता है उस तरीके से आप इसको बुन सकते हैं। तो मैं यहाँ सिंपल ही बता रही हूँ। फ्रेंड्स, मैंने अपने socks की अपने पंजे तक बुनाई यहाँ पर कंप्लीट की है और लगभग मैंने इसको साढ़े छः इंच तक मैंने इसके सिंपल सिंपल उल्टी सीधी सिलाइयाँ बनाई है। ये आप देख सकते हैं, ये लगभग साढ़े छः इंच तक है। तो अब हम यहाँ पर अपना पंजा बनाएंगे। आप अपने पैर को मेज़रमेंट करके भी इसको बना सकते हैं कि आपको कितनी इसकी एड़ी से लेके पंजे तक लेंथ चाहिए। जहाँ से हमारा अंगूठा स्टार्ट होता है वहाँ तक हमारी ये लेंथ रहेगी। तो अब हम यहाँ पर अपना पंजा बनाएंगे। तो आप देख सकते हैं कि इस तरफ हमारी एड़ी आई है बनकर, ये इस तरफ हमारी एड़ी है तो पंजा हमारा इस तरफ से बनेगा। यहाँ आप देख सकते हैं इस तरफ से हमारा पंजा बनेगा और इस तरफ एड़ी है तो इस तरफ पंजा बनेगा यहाँ पे। तो हम सेम ही इसको पहले 29 फंदों को हाफ कर लेंगे।
एक फंदा ऐसे ही उतार दिया है। दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह, सत्रह, अठारह, उन्नीस, बीस, इक्कीस, बाईस, तेईस, चौबीस, पच्चीस, छब्बीस, सत्ताईस, अट्ठाईस और उनतीस। उनतीस फंदे हमारे इस तरफ है और उनतीस फंदे हमारे इस तरफ है। यहाँ पर हम अपना मार्कर लगा देंगे। वैसे मार्कर लगाने की आपको ज़रूरत नहीं है, पर ये हमारा हाफ हो जाएगा यहाँ पर। अब हम यहाँ पर अपने इन उनतीस फंदों को तीन भागों में डिवाइड करेंगे और सीधी तरफ से वापस आते हैं। तीन भागों में इनको डिवाइड करेंगे तो हम प्रॉपर तरीके से पंजा बनाने के लिए हम प्रॉपर तरीके से हम यहाँ इनको डिवाइड नहीं करेंगे। तो मैं यहाँ पर क्या कर रही हूँ, पंजे के लिए मैं यहाँ बीच में तेरह फंदे रखूँगी और दोनों तरफ से इस तरफ से और इस कॉर्नर से आठ आठ फंदे घटाती जाऊँगी। तो जब तक हमारे यहाँ पर तेरह फंदे नहीं रह जाते तब तक हम एक फंदा इस तरफ से एक फंदा इस तरफ से घटाते जाएंगे और बाद में हम ऐसे ही इनको उठाएंगे। तो यहाँ पर पहला फंदा ऐसे ही उतार देते हैं, दूसरे फंदे को बुन लेते हैं और ये जो हमारा पीछे वाला फंदा है इसको घटाने के लिए पीछे वाले फंदे को आगे गिरा देंगे। तो इससे हमारा ये फंदा घट जाएगा और जो इस तरफ के ये हमारे उनतीस फंदे हैं इनको हम टच नहीं करेंगे, इनको हम ऐसे ही रहने देंगे बिना बुने। आप चाहे तो इस तरफ से तीसरी सिलाई का यूज़ कर सकते हैं, मैं ऐसे ही बना रही हूँ। एक फंदा यहाँ पर घट गया है, बाकी हम सिंपल सिंपल सीधा सीधा बुनते जाएंगे।
ये मैंने यहाँ पर सिलाई कंप्लीट कर दी है। यहाँ पर हमने एक फंदा घटा दिया था, अब उल्टी तरफ से यहाँ पर एक फंदा घटाएंगे। घटाने का तरीका वही रहेगा, एक फंदा ऐसे ही उतार देंगे और एक फंदा हम बुन के ले लेंगे, फिर पीछे वाले फंदे को आगे उतार देंगे। ये हमारा फंदा यहाँ पर घट गया है। फिर उल्टी उल्टी ही सिलाई कंप्लीट करेंगे। ये हम तब तक दोनों तरफ से फंदे घटाते जाएंगे जब तक हमारे पास तेरह फंदे ना रहे। पंजा हमें थोड़ा सा चौड़ा चाहिए, इसीलिए हमने इसको इक्वली डिवाइड नहीं किया है। दोनों तरफ से मैं आठ आठ फंदे घटा रही हूँ। आपके पास अगर ज़्यादा फंदे हैं इस पे तो आप उसी तरीके से नौ नौ भी साइड में रख सकते हैं। ये मेरा इस सिलाई में लास्ट आठवां फंदा है, तो इस पहला फंदा मैंने ऐसे ही उतार दिया। पीछे वाले फंदे को आगे गिरा के हम घटा देंगे। अब हमारे पास यहाँ पर इस लाइन में तेरह फंदे बचते हैं। ये आप देख सकते हैं, ये पंजे के हमारे पास टोटल यहाँ पर तेरह फंदे बचते हैं और ये हमारे जो हमने साइड साइड से एक एक फंदा घटाया है ये पहले ही दिखता है। जो फंदा हमने घटाया है उसको हम, अब हम एक एक फंदे को उठाते जाएंगे। तो ये पहला फंदा है जो यहाँ पहले ही दिख रहा है, इसको उठा देंगे। जो जो फंदे हमने घटाए हैं उनको उठा देंगे ताकि हमारी इस, इस तरीके से, इस तरीके से हमारे पंजे की शेप आए। तो अब हम इनको दोबारा से उठा देते हैं। जैसे हमने दोनों तरफ से एक एक फंदा घटाया था वैसे ही उठाते जाएंगे। यहाँ पर एक फंदा उठा दिया है। अब इस तरफ से इसको सिंपल ही उतारेंगे, बुनेंगे नहीं। फिर पूरी सिलाई ऐसे ही सीधी सीधी कंप्लीट कर लेंगे।
अब इस तरफ से जो फंदा हमारा घटा हुआ है उसको भी उठा देंगे। ये फंदा हमारा घटा हुआ है तो इसको उठा देंगे। ऐसे सिलाई में उठाकर इसको बुन लेंगे। फिर से इस फंदे को जो हमने उठाया था इसको बिना बुने उतार देंगे। बाकी की सिलाई उल्टी उल्टी ही कंप्लीट कर लेंगे। तो जितने भी हमने आठ आठ फंदे घटाए थे दोनों तरफ से, उन आठ आठ फंदों को एक एक सिलाई में उल्टा सीधा उल्टा सीधा बुनते हुए उठाते जाएंगे और कंप्लीट हम वापस अपने ट्वेंटी नाइन फंदों को कर लेंगे। अब यहाँ पर एक और फंदा है हमारा, इसको बुन लेंगे। ऐसे ही पूरी सिलाई कंप्लीट करेंगे हम पूरा ही अपने, जब मैं उठा के पूरे ट्वेंटी नाइन हो जाएंगे तो मैं आपको दिखाती हूँ। फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने सारे फंदे अपने उठा दिए हैं। तो ट्वेंटी नाइन फंदे यहाँ है, ट्वेंटी नाइन फंदे इधर है। तो मुझे इसको यहाँ पर डबल करना है। इसको डबल करने के लिए मैं एक सिलाई सिंपल ही वापस यहाँ तक लूँगी, अपना ट्वेंटी नाइन का हाफ करते हुए। अगर आपका भी इसी तरीके से किनारे पे धागा आता है तो आप भी ऐसे ही मेरी तरह वापस एक सिलाई कंप्लीट कर लीजिए, क्योंकि ये हमारा जो धागा है मिडल में आना चाहिए दोनों, जब हम दोनों तरफ से हाफ कर रहे हो। फंदे उठाने के बाद आप एक बार गिन लीजिए कि आपके पूरे फंदे हुए हैं कि नहीं। तो ये हमारा पंजा है इस तरफ, इस तरफ से, तो हम इसको उल्टा करते हुए अपना मार्कर पहले निकाल लेते हैं। इसको यहाँ से हम उल्टा करेंगे अपने पंजों को और दोनों सिलाइयों को ऐसे डबल कर लेंगे।
और ये हमारा बीच में धागा आ गया है। एक सिलाई अब हम और लेंगे और दोनों तरफ के फंदों को एक साथ घटाते जाएंगे। आप चाहे तो नीडल से भी इसको कर सकते हैं, पर मैं यहाँ पर दोनों फंदों को एक साथ बुन रही हूँ। अगर आपको ऐसा नहीं आता है तो आप पहले सारे ही फंदों को एक साथ घटा लीजिए। इसको घटाने के लिए सबसे पहले पहले दो फंदों को हम ऐसे ही बुन लेंगे। दोनों सिलाइयों से दोनों फंदों को एक एक फंदों को बुन लेंगे और इस वाली सिलाई पे हमारा एक फंदा हो गया है। फिर से हम दोनों सिलाई का एक एक फंदा बुनेंगे। अब हमारी इस सिलाई पे दो आगे हैं तो वैसे ही हम घटाते जाएंगे, पीछे वाले फंदे को आगे उतार देंगे। फिर से एक फंदा इस सिलाई से और एक फंदा इस सिलाई से, दोनों को एक साथ बुनेंगे। फिर से पीछे वाले फंदे को ऐसे घटाते जाएंगे। फिर से दोनों सिलाइयों का एक एक फंदा लेंगे, दो का यहाँ पर एक कर लेंगे। फिर राइट हैंड वाली सिलाई के पीछे वाले फंदे को आगे उतार देंगे। फिर से दो सिलाइयों का एक एक फंदा लेंगे, दोनों को एक साथ बुन लेंगे। ऐसे ही पूरी सिलाई को घटाकर कंप्लीट कर लेंगे। तो आप यहाँ से देख लीजिए, ये हमारा घटते हुए आ रहा है। तो मैं आपको पूरा घटा के दिखा देती हूँ। फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पर अपनी घटाई कंप्लीट कर दी है और यहाँ पर मैंने अपने थ्रेड को एक्स्ट्रा कट कर दिया है, क्योंकि यहाँ से जो ये हमारी socks खुली है इसको हम उल्टी तरफ से ही अपनी नीडल से सिलते जाएंगे। तो ऐसे ये हमारी socks बनी। अब मैं आपको इसको सिल के बता देती हूँ।
यहाँ पर हमारी socks बनकर तैयार हो रही है, तो हम इसको अब सीधा कर लेते हैं। ये देख सकते हैं आप। अगर वीडियो अच्छी लगे प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिए। Thanks for watching.